हेलो स्टूडेंट, फिर से एक नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो में आपका स्वागत है। देखिए, आज के इस वीडियो में हम लोग vacuoles के बारे में जानेंगे, इसकी संरचना के बारे में जानेंगे और इसका क्या काम है इसके बारे में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखते जाइए। देखिए, आप लोग जानते ही हैं जैसे कि आपके घर में कोई एक ऐसा कमरा होता है, जैसे आप लोग यहाँ दिखाई दे रहा होगा। देखिए, माना कि आपके घर में ये माना कि आपका एक बड़ा सा घर है, ठीक है। तो इस घर में आपके पास कोई ना कोई एक ऐसा रूम होता है, ठीक है, कोई ना कोई एक ऐसा रूम होता है जिसपे आप जो है अतिरिक्त सामान को, जैसे कि अनाज हो गए, धान हो गए, ठीक है, दाल या फिर और उपयोगी सामान को उस अतिरिक्त कमरा में एक्स्ट्रा कक्ष में रखते हैं, ठीक है, रखते हैं कि नहीं रखते हैं। जैसे कि ये घर है और इसमें ये अतिरिक्त कक्ष ये है, ठीक है, तो इसमें कुछ आप जो एक्स्ट्रा है जिसका उपयोग बाद में आने वाला है उसको उस कमरे में रखते हैं। तो इसी प्रकार ये भी कोशिका में, ये जो रिक्तिका है यह कोशिका का एक्स्ट्रा कमरा है, ठीक है, रिक्तिका है जो, ठीक है, जिसमें कोशिका के उपयोग होने वाली अतिरिक्त पदार्थों को इसमें रखा जाता है। जैसे ये सेल है तो सेल के अंदर ही रिक्तिका होता है, जानते हैं आप लोग यूकैरियोटिक सेल में। और जो प्लांट सेल, आप लोग देखिए यहाँ मैं जो प्लांट सेल है, ये इस प्लांट सेल में ये सेंट्रल vacuole पाया जाता है। आप लोग देखिए ये सेंट्रल vacuole है, ये प्लांट सेल है, इसमें क्या पाया जाए सेंट्रल vacuole, क्योंकि सेंटर में होता है सेंट्रल vacuole. ये क्या है प्लांट सेल, प्लांट सेल। देखिए अभी हम लोग इसी को यहाँ पर जो है देखिए ये सेल है, इसी को हम लोग इस वीडियो में बड़ा करके देख रहे हैं इसको, तो यह कुछ कैसे दिखाई देगा उसी को जानेंगे, ठीक है। जैसे इसमें बड़ा करके देख, देख रहे हैं हम लोग, तो ये किस प्रकार से दिखाई देगा इसके बारे में जानेंगे, इसकी संरचना के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो वीडियो को देखते जाइए, आपको पूरा समझ में आने वाला है। जैसे ये एक रिक्तिका है, आप लोग जानते हैं रिक्तिका एक सेल ऑर्गेनेल है जो यूकैरियोटिक सेल में पाया जाता है, ठीक है। जो यह जैसे हमारे घर का अतिरिक्त कमरा होता है वैसे ही ये सेल का अतिरिक्त कक्ष होता है। इसमें क्या क्या किया जाता है, इस रिक्तिका में, इस vacuoles में, इस vacuoles में एक पतली मेम्ब्रेन होती है। ये आप लोग को एक पतली मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है जिसको टोनोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। किसे जानते हैं? टोनोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। अब देखिए इसके अंदर में क्या क्या स्टोरेज होता है। इसके अंदर में जो है वाटर होता है, क्या होता है? वाटर, वाटर होता है। और इसके अंदर में और क्या होता है? एंजाइम्स होते हैं, एंजाइम्स, एंजाइम्स, ठीक है, food product, food product cell का, डेब्रिस मतलब अपशिष्ट पदार्थ, डेब्रिस, ठीक है, ये होते हैं। साथ ही यह ये इसमें पदार्थ होते हैं, देखिए बना दे रहा हूं मैं, ये बिंदी बिंदी मतलब क्या है, ये ये है इसमें का फूड प्रोडक्ट वगैरह, ठीक है, फूड प्रोडक्ट वगैरह इसमें ये रिक्तिका में होता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग जानेंगे ये क्या काम करता है, ठीक है। तो यह जो रिक्तिका है यह टर्जर प्रेशर को मेंटेन करता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर जल्दी से मैं एक सेल बना ले रहा हूँ, ठीक है। अब ये अंदर में देखिए, ये अंदर में ये रिक्तिका है, तो जब बाहर से बाहर से जैसे वाटर अंदर आता है, ठीक है, ये वाटर है, वाटर है, जब अंदर बाहर से अंदर आता है तो अब ये रिक्तिका जो है उस वाटर को क्या कर लेती है, नेक्स्ट स्टेप में देखिए यहाँ पर, नेक्स्ट स्टेप में उस वाटर को यह रिक्तिका जैसे सेल है, ये रिक्तिका अपने अंदर ले लेती है और जैसे ये देखिए ये बड़ा हो जाती है, क्योंकि वो जो बाहर में जो वाटर था ये वाटर अब इसके अंदर में आ जाती है, ठीक है। मतलब इससे क्या होता है, टर्जर प्रेशर बन जाता है, जिससे ये जो सेल है इसकी दीवारें फटने से बच जाती है, ठीक है, क्योंकि इसमें रख देते हैं हम लोग सामान को, ठीक है। तो ये vacuoles के बारे में कुछ बेसिक जानकारी था, ठीक है। साथ ही यह पीएच मान को भी मेंटेन करके रखता है, ठीक है, और स्टोरेज करता है, स्टोरेज ऑर्गन की तरह काम करता है, ठीक है। होप यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग विभिन्न प्रकार के जो सेल ऑर्गेनेल है उसका चर्चा तो कर ही चुका है, और भी हम लोग क्लोरोप्लास्ट वगैरह इस प्रकार साइटोलॉजी से या बायोलॉजी से सभी वीडियो को एक एक करके डाला जा रहा है। यदि आप इसी तरह के कंटेंट से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब फैमिली से जुड़ सकते हैं। ओके।